So guys, यहाँ पे हम लोग सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं basic properties of real numbers. तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो हमारा रियल नंबर है, तो रियल नंबर का जो सेट है उसको हम लोग आर कहेंगे, और आर जो है वो बेसिकली इंक्लूड करता है सारे रैशनल नंबर्स को और सारे इर्रेशनल नंबर्स को। तो rational number plus irrational number का जो कलेक्टिव सेट हो जाएगा वो हमारा रियल नंबर कहलाता है। तो इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ की बात करेंगे तो रियल नंबर के एडिशन और एडिशन और सब्ट्रैक्शन बेसिकली सिमिलर प्रॉपर्टीज़ ही हैं। तो एडिशन के अंडर कुछ प्रॉपर्टीज़ को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला प्रॉपर्टी जो यहाँ पे हम लोग देखेंगे वो है क्लोजर प्रॉपर्टी। तो when we से क्लोजर, तो इसका मतलब है कि अगर हमारे पास uh, दो real numbers x plus x and y है, तो x plus Y जो होगा वो भी रियल नंबर ही होगा। X plus y will also belong to the set of real number. अगर हमारा x और y belongs to real number है, if x comma y belongs to real number, तो इसका जो एडिशन हो जाएगा वो भी एक रियल नंबर ही होगा। That is the closure property and it is self explanatory. इसके बाद आ, आ जाते हैं हम लोग एडिशन के एसोसिएटिविटी के बारे में। तो it is associative. तो एसोसिएटिव कहने का जो हमारा मतलब हो जाता है वो ये है कि अगर हमारे पास तीन नंबर हैं एक्स वाई जेड, तो x plus y plus z will be equal to x plus y plus z. मतलब कि यहाँ पे ब्रैकेट मैटर नहीं करता है कि पहले हम लोग y plus Z कर रहे हैं या पहले हम लोग x plus Y कर रहे हैं, that does not matter, that is associative property. Number three, existence of zero, कि हमारे पास एक रियल नंबर है जीरो जिसमें कि हम लोग किसी भी रियल नंबर को ऐड कर दें तो वो रियल नंबर अपनी आइडेंटिटी को लूज नहीं करता है, यानी कि x plus zero is equal to zero plus x and that is equal to x. ऐसा आ, हर एक रियल नंबर के लिए ट्रू है। So there exist a zero. और अगर हम लोग चौथी प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो it is about negative number, यानी कि हर एक रियल नंबर के लिए एक नेगेटिव रियल नंबर होगा जिसके साथ उसको ऐड कर दें तो हमें जीरो मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कि x, हर एक x के लिए एक y exist करेगा सो that कि x plus y will be equal to y plus x and that will be equal to zero. तो हम लोग कहेंगे कि y is negative of x. So that is again a very important property. And number five, it is commutative, कि हमारा जो एडिशन होता है वो कम्यूटेटिव uh, होता है। कम्यूटेटिव कहने का मतलब होता है कि अगर हम लोग दो रियल नंबर को ऐड कर रहे हैं तो उनका ऑर्डर जो है वो मैटर नहीं करता, यानी कि x plus Y जो है वो y plus x के बराबर ही होता है, and that is commutative property. So addition के अंडर में हम लोगों ने ये कुछ प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे डिस्कस करी हैं। अभी हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो मल्टीप्लिकेशन को लेकर के डिस्कस करने वाले हैं। तो रियल नंबर के मल्टीप्लिकेशन में और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन जो है वो सिमिलर ऑपरेशन के अंदर में हम लोग मान सकते हैं। तो देखें कि मल्टीप्लिकेशन के लिए कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ होल्ड करती हैं। तो नंबर वन, क्लोजर तो यहाँ पे भी फॉलो होगा। कहने का मतलब है कि अगर हमारे पास दो रियल नंबर हैं एक्स और वाई, तो उनका जो प्रोडक्ट होगा, उनका जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो भी रियल नंबर ही होगा, गिवन that x और वाई जो है वो रियल नंबर है। It is kind of self explanatory, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन uh, की कुछ खास ज़रूरत है नहीं। इसके बाद मल्टीप्लिकेशन uh, जो है वो भी एसोसिएटिव है। एसोसिएटिव है कहने से हमारा क्या मतलब है? एसोसिएटिव है कहने से हमारा मतलब है कि x into y z is equal to x y into z। कहने का मतलब है कि अगर हमारे पास इस तरह से तीन रियल नंबर्स हैं और हमें उन्हें हमें प्रोडक्ट करना है, उन्हें हमें मल्टीप्लाई करना है, तो उनका जो ब्रैकेट का लोकेशन है वो मैटर नहीं करेगा। कहने का मतलब है पहले मैं y या z को मल्टीप्लाई करूं या पहले मैं x और y को मल्टीप्लाई करूं, it is the same thing. Number three कि यहाँ पे हमारे पास एक यूनिट एग्जिस्ट करता है। तो यूनिट एग्जिस्ट करता है कहने का मतलब है कि अगर मैं x को वन से मल्टीप्लाई कर दूं, that is one को x से मल्टीप्लाई कर दूं, तो x का आइडेंटिटी चेंज नहीं होगा, x will remain x। जैसे एडिशन में जीरो एग्जिस्ट करता था कि जीरो से ऐड करने पे हमें सेम रियल नंबर x मिल जाता था, उसी तरह से मल्टीप्लिकेशन के केस में यूनिट एग्जिस्ट करता है। नंबर फोर जो है आ, हमें इनवर्स के बारे में बात करना है कि there exist an inverse. तो इनवर्स कहने से मेरा मतलब ये है कि x into Y जो है वो y into x के बराबर है and that will give me a unity one. तो इसका मतलब है कि हमारा जो x है वो y का इनवर्स है या y जो है वो x का इनवर्स है। Y is equal to one by x और we can say that y is equal to x inverse. तो आ, ये हमारे पास इनवर्स की प्रॉपर्टी आ जाती है। और जहाँ तक बात है कम्यूटेटिव की, तो ये प्रॉपर्टी भी मल्टीप्लिकेशन के लिए वैलिड है। कहने का मतलब है कि हमारा जो मल्टीप्लिकेशन है वो भी कम्यूटेटिव है। कहने का मतलब है कि ऑर्डर मैटर नहीं करता है, x into Y जो है वो y into x के बराबर होता है रियल नंबर में। और नंबर सिक्स जो है वो ये है कि मल्टीप्लिकेशन डिस्ट्रीब्यूटिव होता है एडिशन को लेकर के। सो नंबर सिक्स प्रॉपर्टी के बारे में मैं बोलूँ तो ये है डिस्ट्रीब्यूटिव। कहने का मतलब है कि अगर uh, मेरे पास तीन रियल नंबर x हैं, y हैं और z हैं, तो if I want to do x into y plus z, तो I can write it as x into y plus x into z, and that is distributive nature of multiplication over addition.
Since addition और मल्टीप्लिकेशन इन इलेवन प्रॉपर्टीज़ को ओबे करता है, तो कोई भी सेट अगर इन इलेवन प्रॉपर्टीज़ को किसी भी ऑपरेशन के लिए फुलफिल uh, करता है, ओबे करता है, तो हम लोग उस सेट को फील्ड कहते हैं। तो हम लोग यहाँ पे ये बात कह सकते हैं कि real number forms a field over multiplication and addition, यानी कि मल्टीप्लिकेशन और एडिशन ऑपरेशन को लेकर के जो रियल नंबर है वो फील्ड फॉर्म करते हैं। तो फील्ड का जो कॉन्सेप्ट है वो मैथमेटिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, that is a higher one, we will discuss it later, but just to give you a little bit idea कि uh, जो भी सेट इन इलेवन प्रॉपर्टीज़ को फॉलो करता है उन्हें हम लोग फील्ड की कैटेगरी में रखते हैं। And that's why we can say that real number forms a field over multiplication and addition operation. Okay, now multiplication और एडिशन के इलेवन प्रॉपर्टीज़ के अलावा uh, कुछ प्रॉपर्टीज आते हैं ऑर्डर रिलेशन से। ऑर्डर रिलेशन कहने का मतलब है कि हम लोग दो रियल नंबर को कंपेयर करना चाहते हैं कि अगर वो एक दूसरे से बड़े हैं या छोटे हैं, ग्रेटर देन या स्मॉलर देन का जो रिलेशन है उसके लिए कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, उसको भी हम लोग यहाँ पे मेंशन करना चाहेंगे। तो आ, सबसे पहली प्रॉपर्टी जो ऑर्डर रिलेशन को लेकर है वो है law of trichotomy. Law of trichotomy अगर हम लोग ऐसे देखें कि हमारे पास दो रियल नंबर हैं ए और बी, तो उनके बीच में बस तीन ही रिलेशन होल्ड कर सकता है। For any two real number A and B, अगर ए और बी रियल नंबर हैं तो उनके बीच बस तीन ही रिलेशन हो सकता है, either A will be greater than B और A will be equal to B और A will be lesser than B। इसके अलावा इनके बीच में और कोई रिलेशन होल्ड नहीं कर सकता है। इन तीनों में से कोई ना कोई एक रिलेशन होल्ड करेगा ही, that is known as law of trichotomy. अच्छा, नंबर टू प्रॉपर्टी की अगर हम लोग बात करें तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि ग्रेटर uh, देन जो है, ये जो सिंबल है ग्रेटर देन का, it is transitive. And when we say greater than का जो सिंबल है वो ट्रांजिटिव है, इसका मतलब हम लोग ये बोलना चाह रहे हैं कि if A is greater than B and B is greater than C, then we can say that A will be greater than C. So I just want to say कि अगर A B से बड़ा है और B C से बड़ा है तो डेफिनेटली जो है वो A C से भी बड़ा होगा। तो इस इसी रूल को हम लोग कहते हैं कि ग्रेटर देन यानी कि ऑर्डर रिलेशन जो है वो ट्रांजिटिव है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है वो हम लोग ये कह सकते हैं कि ऑर्डर रिलेशन में जो एडिशन है वो मोनोटोन है। So addition is monotone. तो इसका क्या मतलब है? तो इसका मतलब ये है कि अगर हम लोग ये बोलें कि a is greater than b और there is another real number c, then हम लोग कह सकते हैं कि अगर हमारा a b से बड़ा है, then हम लोग कह सकते हैं कि अगर कोई थर्ड रियल नंबर c है और उसको अगर हम लोग दोनों साइड ऐड कर दें, for example a plus c कर दें, वो b plus सी से बड़ा होगा, यानी कि ये जो साइन है वो चेंज नहीं होगा। सो एडिशन is monotone कहने से हमारा यही मतलब है कि अगर हमारा a b से बड़ा है और c कोई रियल नंबर है और दोनों साइड में c को ऐड कर देता हूं तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज नहीं होगा, and that is the meaning of this sentence की addition is monotone. And multiplication के मोनोटोन होने की बात कर सकते हैं हम लोग। Multiplication is monotone but in following sense. तो एडिशन uh, की तरह मल्टीप्लिकेशन का मोनोटोन uh, नहीं होता है ऑर्डर रिलेशन के लिए। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग ये बोलते हैं कि if a is greater than b, then for a third real number c, A C will be greater than B C only if c is positive. अगर हमारा c positive है, कहने का मतलब है कि अगर हमारे पास कोई इनइक्वालिटी का एक ऑर्डर रिलेशन है और हम लोग एक पॉजिटिव रियल नंबर को दोनों साइड मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज नहीं होगा। लेकिन अगर हम लोग c negative number लेके आते हैं तो A C will be lesser than B C. ये तब होगा only if c is less than zero, यानी कि अगर हमारा c negative हो जाता है तो फिर हम लोग ये बोलेंगे कि हमारा इनइक्वालिटी का जो साइन है वो चेंज हो जाएगा। इलेवन एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के प्रॉपर्टीज के अलावा जो भी सेट इन चार ऑर्डर रिलेशन को फॉलो करता है उनको हम लोग ordered field कहते हैं या ordered field कहते हैं। तो कहने का मतलब है कि ऑर्डर्ड रिलेशन के लिए, यानी कि ग्रेटर देन या लेसर देन, इन दो रिलेशन के लिए रियल नंबर का जो सेट है वो एक ordered field में आता है। So it is the example of ordered field. तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। हम लोग यूजुअली uh, ये साइन भी देखते हैं कि x is greater than equal to zero और कहीं पे हम लोग ये लिखा देखते हैं कि x is greater than zero. तो इसका मतलब ये हो गया कि x जो है वो जीरो से डेफिनेटली बड़ा है। So it is known as a positive number, positive real number.
लेकिन अगर हम लोग इस साइन की बात करें x is greater than और इक्वल टू जीरो, तो इसका मतलब है कि हम लोग कंफर्म नहीं है कि x zero से बड़ा है या जीरो के इक्वल है, ये दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोग कहेंगे कि x जो है वो नॉन निगेटिव है, यानी कि इतना पता है कि x zero से छोटा नहीं है, बस इसके बारे में हम लोग इतना ही कह सकते हैं। सिमिलरली अगर हम लोगों के पास कोई एग्जाम्पल है कि y is lesser than zero, तो यहाँ पे हम लोग डेफिनेटली कह सकते हैं कि हमारा y जो है वो निगेटिव है। और कहीं पे अगर ये लिखा हुआ है कि y is lesser than और इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पे हम लोग कंफर्म नहीं है कि y zero से डेफिनेटली छोटा है, यानी कि y definitely negative है। तो यहाँ पे हम लोग इसके बारे में कह सकते हैं कि y जो है वो हमारा नॉन पॉजिटिव है। So that is a very important. So guys now हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है सुप्रीमम। सुप्रीमम कहिए या फिर इसका जो दूसरा नाम है वो है least upper bound. So it is least upper bound. तो we will talk about a subset of a real number set. तो uh, जैसे कि फॉर एग्जांपल uh, मैं एक सेट की बात करता हूँ that is Z minus, यानी कि नेगेटिव इंटीजर का एक सेट ले लेते हैं। तो it will be minus one, minus two, minus three, minus four and so on. अभी यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं कि can we find a number which is greater than every number present in the set, तो आप इजीली रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि हाँ there are few numbers which is greater than the each element of this set. For example if I say zero, तो जीरो जो है इनमें हर एक नंबर से बड़ा है। Zero is greater than minus one, minus two, minus three, minus four. So you can easily recognise that. So zero can be known as the upper bound of this set. और इनफैक्ट जीरो ही क्यों, आप वन को ले लीजिए, आप टू को ले लीजिए, आप थ्री को ले लीजिए। सो एनी नंबर जो कि आप ऐसा फाइंड कर सकें जो कि z minus के सेट में जो मौजूद हैं जितने भी एलिमेंट आप देख सकते हैं उनमें सबसे बड़ा है, तो उस नंबर को हम लोग अपर बाउंड कह सकते हैं। So to define upper bound हम लोग ये कह सकते हैं कि let us से हमारे पास एक सेट uh, है S which is the subset of real number set. So S is a subset of real number set R. तो हम लोग कह सकते हैं then U exists as upper bound of S if u is greater than or equal to x for all x belongs to S। यानी कि आ, S का कोई भी एलिमेंट आप उठा के चेक कीजिए, that should be smaller than fixed number u। तो u जो है वो हमारा अपर बाउंड है। और एज you can see कि there will be many u, if you can find one u then there will be many u which will be the upper bound for the given uh, subset S। तो यहाँ पे एक यूनिक नंबर को अगर हम लोग खोजते हैं uh, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे ये कह सकते हैं, जैसे z minus में ही देखिए, माइनस वन के बारे में हम लोग क्या कह सकते हैं कि minus one belongs to z। Minus one जो है वो हमारे z minus से बिलोंग करता है, ये एक नेगेटिव इंटीजर है, एंड माइनस वन हर एक नंबर में सबसे बड़ा है। सो, अगर हमारे पास एक ऐसा नंबर मिल जाता है जो कि इसी सेट का है और ये बाद बाकी हर एक नंबर से बड़ा है या उसके बराबर है, खुद के तो बराबर ही होगा और बाद बाकी से बड़ा है, ग्रेटर देन है, तो ऐसे केस में माइनस वन जो है वो हमारा कहलाएगा सुप्रीमम और लीस्ट अपर बाउंड। एक और एग्जांपल से हम लोग इस चीज़ को समझ सकते हैं। For example purpose I just want to write कि uh, हमारे पास एक सेट है, let us say T, that set is defined as x such that x square is less than four, और x जो है वो रियल नंबर है and x belongs to real number, you can say that also. अगर ऐसा है तो हम लोग क्लियर कट देख सकते हैं कि हमारा जो x है इस सेट को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि x belongs to real number such that हमारा x minus two से टू के बीच में है। एंड इन that case हम लोग अगर अपर बाउंड की बात करें तो two three four three point five anything, ये कोई भी आप इनमें से कोई भी नंबर उठा के देखिए, ये नंबर इस सेट में प्रेजेंट हर एक नंबर से बड़ा है। लेकिन अगर टू की बात करें तो टू स्पेशली इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि टू जो है वो हमारा लीस्ट अपर बाउंड है, so it is least upper bound.
और इसीलिए इसको हम लोग सुप्रीमम भी यहाँ पे कह सकते हैं। सो, सुप्रीमम हुआ कि उसी सेट से बिलोंग कर रहा है, खुद के बराबर है और बाद बाकी एलिमेंट से वो बड़ा है, ऐसे एलिमेंट को हम लोग कहेंगे सुप्रीमम। अब हम लोग बात करने वाले हैं सुप्रीमम के उल्टे इन्फीमम के बारे में। इन्फीमम का जो दूसरा नाम है वो ऑब्वियसली ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी है। इसको हम लोग कैसे समझ सकते हैं? अगेन हम लोग एग्जाम्पल की सहायता से समझेंगे। Let us talk about the set of positive integers Z plus and it will be one two three. अभी हम लोग यहाँ पे कई सारे ऐसे नंबर्स ढूंढ सकते हैं जो कि इस सेट के हर एक नंबर से छोटे हों। For example zero, minus one, minus two, minus three, so on. इसमें आप कोई भी एक नंबर पिक कर लीजिए, ये नंबर इस सेट के हर एक एलिमेंट से छोटा होगा। So they form the lower bound. अच्छा, यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि इस सेट का कोई अपर बाउंड नहीं हो सकता है क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर का जो सेट है वो इन्फिनिटी तक चला जाएगा। सो अपर बाउंड तो यहाँ पे हम लोग नहीं ढूंढ पाएंगे, लेकिन लोअर बाउंड के बारे में कह सकते हैं कि zero, minus one, minus two, minus three ऐसे कई सारे नंबर्स होंगे जो कि इस सेट के हर एक एलिमेंट से छोटे होंगे, इसीलिए इनको लोअर बाउंड कहा जाएगा। अभी इनमें जो सबसे बड़ा हो सकता है नंबर, जो कि लोअर बाउंड का सबसे बड़ा कैंडिडेट है, वो है हमारा वन। तो वन जो है वो एक ऐसा नंबर है जो कि खुद के तो बराबर है लेकिन इस सेट के बाद बाकी हर एक एलिमेंट से छोटा है। So one is basically greatest among the all lower bounds. So I will say it is the greatest lower bound and uh, that's why it is also known as infimum. तो अगर हमारे पास एक सेट S है जो कि सबसेट है रियल नंबर्स के सेट का, तो रियल नंबर के सेट का एक सबसेट S लिया हमने और let us say there exist a number u such that कि u is smaller than और equal to x for all x that belongs to S। अगर हमारे पास एक ऐसा नंबर u मिलता है जो कि हमारे हर एक एलिमेंट ऑफ S से छोटा होता है और खुद के बराबर होता है, उस सेट में भी प्रेजेंट होता है, तो उसको फिर हम लोग इन्फीमम कहते हैं। एक और एग्जांपल देख लेते हैं जो कि हमने एक सेट T consider किया था, where T is equal to x, that x belongs to real number such that x square is less than or equal to four। इसको हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं कि x belongs to the real number set and minus two से टू के बीच में ये हमारा पूरा सेट है। अगर ऐसी बात है तो हम लोग यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि माइनस टू या उससे छोटा कोई भी जो नंबर होगा वो हमारा लोअर बाउंड है। कहने का मतलब है minus two, minus two point five, minus three या सो ऑन, कोई भी आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं, ये हमारा लोअर बाउंड है। लेकिन इनमें जो सबसे बड़ा है वो माइनस टू है। So minus two is my infimum. So that is the concept of infimum. अभी यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये आ जाता है कि हमारा जो इन्फीमम या फिर सुप्रीमम है, ये ज़रूरी नहीं है कि ये हमारे सेट में प्रेजेंट ही हो। अभी तक जो हमने सेलेक्ट किया था इन्फीमम और सुप्रीमम को, वो यही सेलेक्ट किया था कि वो उस सेट का सबसे बड़ा या सबसे छोटा एलिमेंट हो सकता है। लेकिन कभी कभी सिचुएशंस ऐसे हो सकते हैं जहां पे इन्फीमम या सुप्रीमम उस सेट में प्रेजेंट नहीं हो बट एग्जिस्ट करते हो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एक सबसेट x की बात करूं, so x is defined as x belongs to R such that x is less than zero. अभी x is less than zero है but x is not equal to zero है। तो कहने का मतलब है कि इस सेट में हमारे पास हर एक नंबर होंगे। फॉर एग्जांपल कोई भी निगेटिव नंबर होगा। फॉर एग्जांपल x जो है वो क्या क्या हो सकता है, माइनस जीरो पॉइंट वन हो सकता है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो one हो सकता है, minus zero point zero zero one हो सकता है। So the idea should be clear. लेकिन x जो है वो जीरो नहीं हो सकता है। अब अगर मैं आपसे यहाँ पर पूछूं कि आ, हमारे इस सेट का अपर बाउंड क्या है, तो नॉर्मल सा बात है, आप अपर बाउंड के नाम पे बोल सकते हैं कि ये हमारे पास जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है। लेकिन अब सवाल अगर हम लोग यहाँ पे सुप्रीमम के बारे में पूछें कि आ, हमारा जो लोएस्ट अपर बाउंड है, सुप्रीमम जो है वो क्या होगा, तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि हम लोग सुप्रीमम जीरो को ही बोलेंगे। अब इस सेट में खास बात यह है कि इसका जो ग्रेटेस्ट अपर बाउंड है वो इस सेट में नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि x equal to minus zero point zero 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 one, अभी ये जो नंबर है वो हमारा सेट से तो बिलोंग करता है और इसको क्या हम लोग अपर बाउंड बोल सकते हैं? तो आंसर है कि नहीं, इसको हम लोग अपर बाउंड नहीं बोल सकते क्योंकि इससे बड़ा नंबर हम लोग ढूंढ सकते हैं जो कि इस सेट में है। फॉर एग्जाम्पल जीरो पॉइंट यहाँ पे हमारे पास फाइव जीरोज हैं, मैं यहाँ पे सिक्स जीरोज कर देता हूँ, उसके बाद वन लिखता हूँ। सो ऑब्वियस सी बात है ये वाला जो x है वो हमारा छोटा हो गया, तो ये अपर बाउंड नहीं हो सकता है। सिमिलरली इससे भी बड़ा एक नंबर ढूंढा जा सकता है। तो कहने का मतलब है कि अगर मैं इस पैटर्न को फॉलो करता जाऊं तो मैं यहाँ पे क्लियर कट देख सकता हूं कि हमारे पास कोई एक ऐसा डेफिनेट नंबर इस सेट से नहीं मिलता है जो कि एक अपर बाउंड रेडी कर सके। यानी कि हमारा जो लोएस्ट अपर बाउंड है वो इस सेट से हमें नहीं मिलने वाला है। वो जो नंबर्स हैं वो जीरो की तरफ टेंड करेंगे, इसीलिए हालांकि जीरो इस सेट का मेंबर नहीं है बट उसके बावजूद भी ये हमारा सुप्रीमम है। सो, यहाँ पे आ, ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि infimum and supremum does not necessarily belong to the set, belong to the set. किसी भी सेट में अगर इन्फीमम और सुप्रीमम दोनों एग्जिस्ट करता है, यानी कि इन्फीमम भी एग्जिस्ट करना चाहिए और सुप्रीमम भी एग्जिस्ट करना चाहिए, अगर ये दोनों एग्जिस्ट करता है तो हमारा जो सेट होता है उसको हम लोग कहते हैं बाउंडेड सेट। जैसे कि हमने वहां पे एक एग्जांपल लिया था t का कि t is equal to x belongs to R such that x square is less than four. हमने देखा था कि इसका इन्फीमम भी है और इसका सुप्रीमम भी है। आ, जो हमारा सुप्रीमम है वो हमारा टू आ जा रहा है और जो इन्फीमम है वो माइनस टू आ जा रहा है। सो, इस टाइप का जो भी सेट है वो हमारा बाउंडेड सेट कहलाएगा। यहाँ पर नेक्स्ट प्रॉपर्टी में मैं ये कहने वाला हूँ कि अगर हमारे पास कोई नॉन एम्प्टी सेट है, so every non empty set S which belongs to the real number set R, if bounded above, then it has a supremum. यानी कि आ, कोई भी नॉन एम्प्टी सेट है S जो कि R का सबसेट है, और अगर वो अबव बाउंडेड है तो उसके पास सुप्रीमम होगा। इसी का आ, दूसरा स्टेटमेंट हम लोग ये भी कह सकते हैं कि अगर वो बिलो बाउंडेड होगा तो उसका इन्फीमम भी एग्जिस्ट करेगा। तो अभी तक हमने टोटल थर्टीन प्रॉपर्टीज स्टडी कर ली है, six multi six plus five multiplication और एडिशन की, थ्री uh, जो है वो हमने स्टडी कर ली है uh, इसकी ऑर्डर्ड की, ऑर्डर्ड रिलेशन की, और एक सुप्रीमम और एक इन्फीमम की। तो टोटल मिला के अभी तक हम लोगों ने जितनी प्रॉपर्टीज स्टडी करी हैं सिक्सटीन प्रॉपर्टीज, इन्हीं के कंसिक्वेंसेज को अभी हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो पहली बात तो हम लोग ये बोलेंगे कि जीरो is unique.
यानी कि there can there can never be another number, another real number which can do the job of zero. So कहने का मतलब है कि हम लोग अगर बोल रहे हैं कि x plus y is equal to x, अगर ऐसा है तो y must be equal to zero, y can not be any other number, can y can never be any number other than zero. So zero is unique. ये मेरी बात का पहला आ, मतलब है। और दूसरा मैं ये बोलना चाहता हूं कि additive inverse is unique, additive inverse is unique. So additive inverse से हमारा मतलब क्या था कि x plus Y जो है वो जीरो होता है। अगर अगर x plus Y हमारा जीरो होता है तो y को हम लोग कहते हैं x का additive inverse. It is additive inverse of x. तो there can not be two numbers, there can not be two numbers, there can not be two real numbers which can act as additive inverse of x. यानी कि अगर मैं ये कहूं कि x plus y one is equal to zero and x plus y two is also equal to zero, then I can simply say that y one must be equal to y two. So there can never be two additive inverse of a single number. So that is again a very important property. Number three, मैं ये कहना चाहता हूं कि addition is cancelative. इसका मतलब ये है कि अगर मैं ऐसा बोलूं कि x plus y is equal to x plus z है, अगर मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि x plus y x plus z के बराबर है, तो इसका सीधा मतलब है कि हमारा जो y है वो z के बराबर है। सिंपली मैं x को यहां से कैंसिल कर सकता हूं। That is known as addition is cancelative. Next I will say that unity is unique. तो मल्टीप्लिकेशन के प्रॉपर्टी में हमने यूनिटी को डिफाइन किया था। So what we can say about unity, if I have to say that x into one is equal to x, so that is the property of unity. So if I have to say कि x into y x के बराबर है, तो y can never be any other real number than one. So अगर मैं ये कह रहा हूं कि x into y जो है वो x के बराबर है, इसका सीधा कंक्लूजन ये निकलता है कि y must be equal to one, it can not be any other number than one. Number five जो है वो मैं ये कहना चाहता हूं कि मल्टीप्लिकेशन इनवर्स is unique.
अभी इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब ये है कि हमारा जो मल्टीप्लिकेशन इनवर्स है वो सिंगल हो सकता है। जैसे मल्टीप्लिकेशन इनवर्स हम लोग किसको कहते हैं कि if x into y is equal to one है तो y is known as multiplication inverse of x. But if I claim कि there are two multiplication inverse, for example अगर मैं कह रहा हूं कि x into Y one जो है वो भी x के बराबर है और x into Y to जो है वो भी x के बराबर है, अगर ऐसा मैं कह रहा हूं then I must say कि y one is equal to y two. There can not be two different numbers as a multiplication inverse of a single x. As a next property, I just want to say that multiplication is also cancelative. Multiplication is cancelative. So what I mean by that, again, if I have x into y is equal to x into z, and one more thing, कि x is not equal to zero, then I can uh, write that y is equal to z. I mean to say मैं x और x को cancel कर सकता हूँ यहाँ से. But uh, we always uh, must keep in mind that here to cancel x, I should ensure that x is not equal to zero. As a seventh property, I must say minus of x plus y. Then I can distribute this minus. I can write it as minus of x plus minus of y. Then I can say that if uh, x into y is equal to zero, then either x equal to zero or y equal to zero. That is again one more properties. Ninth, the multiplication inverse of x, and again taking its inverse, I get back my x. Then I will say that number ten, if x and y belongs to the real number and uh, it is not equal to zero, so real number minus zero. So if uh, x and y are uh, non-zero real numbers and uh, x inverse is equal to y inverse, then I can say that x is equal to y. If the multiplicative inverse are equal, uh, uh, if the multiplication if the multiplication inverse are equal, then we can say the numbers are also equal, uh, provided the numbers are not same as zero.
Uh, eleventh property, we can say that uh, if A is uh, less than B and uh, C is positive, greater than zero, then we can say that A C is less than B C. That is uh, a well-known properties. Number twelve, we can say ki if minus A is negative, then A is positive. To ensure that A is positive, we must ensure that minus A is negative. That is uh, very uh, obvious property. Again, I want to say if uh, A is greater than B and uh, C is negative, then the sign of inequality will reverse if I multiply it by C. So I can say A C is less than B C. fourteenth property, if A is less than B and uh, C is less than D, then I can add the inequality L H S by L H S, A plus C and R H S. So A plus C will be less than B plus D, obvious, true. fifteenth, I must say that A square is always positive. अगर एक आ, कोई भी रियल नंबर है तो उसका स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव ही होगा या जीरो भी हो सकता है। So I should say rather always non negative. Sixteenth property I can say कि अगर ए और बी पॉजिटिव है, if A and B are positive, then uh, we can say A square is equal to B square implies and implied by A is equal to B. I can take it as the first part. Second part, if A square is greater than B square, that implies and implied by A is greater than B. And number three, if I have a relation A square is lesser than B square, that is implied and implies that A is less than B. So uh, for a positive number we have uh, these relations. seventeenth, I can say if uh, my B is greater than zero, then A square is less than B square It means minus b is less than a is less than b, but provided my b is positive, and in that case I can have this relation. Now let us talk about the uh, set of uh, natural numbers. Uh, we will indicate it by, uh, by letter capital N. So uh, here we can easily see that N is a subset of uh, real numbers. And uh, let us say I just want to say ki one belongs to natural number, and uh, if k belongs to natural number, then k plus one also belongs to natural number. That is a very important property of uh, natural number. Uh, now let us uh, talk about uh, integers. So obviously natural numbers are subset of integers also, and integers are subset of uh, real numbers that uh, we can see. And there is a one very important property, and that is if x and y belongs to the set of integers, then x minus y will also belong to integer. That is a very important property regarding integers. Now uh, let us say uh, we'll talk about uh, rational numbers. So uh, rational number, uh, we will indicate it by Q. So we can say that uh, Z is subset of uh, Q, and here we want to say that if X and Y belongs to the set of uh, rational number and uh, Y is not equal to zero, then X by Y or X into Y inverse also belongs to the set of rational numbers. Next, I just want to talk about a little bit about uh, natural number. If I just want to say that uh, k belongs to the set of uh, natural number, then I have to ensure that uh, k is positive integer. So uh, that means uh, k belongs to Z and k is greater than zero. If I follow these two conditions, then I can say that k belongs to the natural number set. अभी अगर हम लोग Now if we talk about addition of natural numbers, तो ये जो हमारा नेचुरल नंबर का एडिशन है वो हमारे क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, जैसा कि हमने रियल नंबर के केस में देखा था। साथ ही साथ इसका जो एडिशन होता है वो एसोसिएटिव भी होता है और साथ ही साथ ये कम्यूटेटिव भी होता है। तो एडिशन के लिए ये तीनों प्रॉपर्टी को नेचुरल नंबर फॉलो करता है। लेकिन जहाँ तक बात है जीरो की, existence of zero natural number में नहीं होता है। और साथ ही साथ नेगेटिव यानी कि एडिशनल इनवर्स की जो बात करें, एडिशन इनवर्स की बात करें, तो वो नेचुरल नंबर के केस में हमें नहीं मिलता है। अगर हम लोग मल्टीप्लिकेशन ऑफ एन की बात करें तो if we talk about multiplication in the set of natural number, तो यहाँ पे अगेन uh, ये क्लोजर को फॉलो करता है, साथ ही साथ एसोसिएटिविटी को फॉलो करता है और कम्यूटेटिव भी होता है। तो ये तीनों प्रॉपर्टीज़ फॉलो होती हैं और साथ ही साथ इसमें यूनिटी का जो है वो एग्जिस्टेंस होता है। आ, लेकिन अगर बात करें इनवर्स का, एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेशन इनवर्स, ये नहीं होता है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ नेचुरल नंबर के मल्टीप्लिकेशन में हमें देखने को मिलती हैं। इसके अलावा मल्टीप्लिकेशन का जो डिस्ट्रीब्यूटिव नेचर होता है फॉर एडिशन, ये भी हमारा नेचुरल नंबर फॉलो करता है। So these are a few properties जो कि एडिशन और मल्टीप्लिकेशन ऑफ नेचुरल नंबर की बात हमने यहाँ पे करी है। अब अगर बात करें हम लोग एडिशन ऑफ रैशनल नंबर की, तो एडिशन ऑफ रैशनल नंबर में ऑलमोस्ट हर एक प्रॉपर्टी जो कि रियल नंबर फॉलो करता है वो सारा वैलिड है। यहाँ पे क्लोजर वैलिड है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज वैलिड है, एग्जिस्टेंस ऑफ जीरो वैलिड है, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स वैलिड है यानी कि नेगेटिव नंबर, और कम्यूटेटिव तो होता ही है।
अब अगर बात करें मल्टीप्लिकेशन की, मल्टीप्लिकेशन के केस में भी सारी प्रॉपर्टीज लगभग यहाँ पे फॉलो होती है। क्लोजर फॉलो होता है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉलो होती है, यूनिटी एग्जिस्ट करता है, इनवर्स एग्जिस्ट करता है, कम्यूटेटिव होता है मल्टीप्लिकेशन, और साथ ही साथ डिस्ट्रीब्यूटिव भी है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज हमारे पास हैं जो कि रैशनल नंबर के मल्टीप्लिकेशन और एडिशन से रिलेटेड हैं। अब एक इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी और है जिसको हम लोग आर्किमिडियन प्रॉपर्टीज़ कहते हैं। तो इसमें क्या है कि अगर हम लोग ये बोलें कि ए और बी दो रियल नंबर्स हैं और बी ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि बी पॉजिटिव है, then there exist a positive integer n such that n b is greater than a. Example से समझते हैं। Let us से कि हम लोग बोल रहे हैं कि b is equal to three है और a is equal to thirty five है। तो एक ऐसा n जरूर एग्जिस्ट करेगा जिसके लिए हमारा b n times b will be more than a. For example अगर मैं यहाँ पे n की वैल्यू को थर्टीन ले लेता हूँ तो ऑब्वियसली हम लोग कह सकते हैं कि n b is greater than a. तो ऐसा हम लोग हर एक b के लिए एक n ढूंढ सकते हैं कि n into B जो है वो a से बड़ा हो। मैं आर्किमिडियन प्रॉपर्टी के बारे में ये भी कह सकता हूँ कि इफ़ हमारे पास a एक रियल नंबर है जो कि जीरो से बड़ा है, a belongs to R and as well as a is greater than zero, then there must exist an n which will be greater than a. So basically ये हमने कुछ नहीं किया है, हमने n b is greater n b is greater than a में b को a कह दिया है और a को वन कह दिया है, यानी कि a और वन के लिए मैं ये आर्किमिडियन प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूँ। तो मैं हमेशा कह सकता हूँ कि कोई भी पॉजिटिव रियल नंबर के लिए एक रियल नंबर n जरूर एग्जिस्ट करेगा जो कि a से बड़ा होगा, and that is kind of obvious. अभी यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि कोई भी सेट S जो कि R का सबसेट है उसका सुप्रीमम होगा एक, और सुप्रीमम बाय डिफ़ॉल्ट किस तरीके से हम लोग पता करेंगे, तो सुप्रीमम का जो कंडीशन है वो क्या क्या हो सकता है इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो सुप्रीमम बनने के लिए किसी भी नंबर का जो कंडीशन है, नंबर वन हम लोगों को ये कहना होगा कि S जो कि सुप्रीमम है, सुप्रीमम का नाम मैं S कह रहा हूँ, S should be greater than or equal to x for all x that belongs to the set S। और दूसरा, for each epsilon greater than zero. Epsilon एक uh, बहुत ही छोटा सा रियल नंबर है, it can be as small as you can think, but the only thing is it is positive. It can be zero point zero zero one, zero point zero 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 one और whatever. So for every small uh, real number which is uh, greater than zero, uh, there is a y such that y is greater than s minus epsilon. और यहाँ पे इस बात का भी ध्यान रखना है कि y जो है वो हमारा s में ही होना चाहिए, s से ही बिलोंग करना चाहिए। इस चीज़ को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि कंसिडर करते हैं कि हमारे पास एक सेट A है which is defined as x belongs to real number such that eight is less than x which is less than ten. तो यहाँ पे क्लियरली हम लोग देख सकते हैं कि टेन जो है वो हमारा सुप्रीमम है। नाउ हम लोग कोई भी एक छोटा positive real number epsilon assume कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल एप्सिलन को मैं zero point zero one assume करता हूँ। तो आ, मेरे पास एक ऐसा y होना चाहिए जो कि a से बिलोंग करता हो, सो that हमारा जो y हो वो s minus epsilon से बड़ा हो। तो हमारा जो सुप्रीमम s है, s minus epsilon जो है, ये वैल्यू हमारे पास आ रहा है ten minus zero point zero one which is equal to nine point nine nine. Now nine point nine nine obviously belongs to A है, तो ये जो हमारा I have found a y which belongs to A such that y is greater than nine point nine nine, ये हम ढूंढ सकते हैं क्योंकि एट से टेन के बीच में अपने को nine point nine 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 या ऐसा कोई भी नंबर मिल सकता है एट से टेन के बीच में। तो I have found a y in A such that s minus epsilon supremum minus epsilon is lesser than y हमें मिल चुका है, यानी कि y is greater than supremum minus epsilon. तो that's how we can say कि ten is my supremum. But let us say कि हम लोग ये बोलें कि हमारा जो अपर बाउंड है वो टेन पॉइंट ज़ीरो वन, ये हमारा अपर बाउंड है इस सेट का, बट ये सुप्रीमम नहीं है। इस बात को हम लोग कैसे प्रूव करेंगे? हम लोग बोलेंगे अगर इसको let us से ये हमारा सुप्रीमम एस है, just for the contradiction purpose, आ, तो let us से हमारा जो एप्सिलॉन है इसको हम लोग यहाँ पे zero point zero zero one ले रहे हैं। In that case S minus epsilon जो है वो ten point zero one minus zero point zero zero one हो जाएगा and which is equal to ten point zero zero nine. And now ten point zero zero nine does not belong to A, it does not belong to A. So I cannot find a y which is uh, greater than s minus epsilon, ये हमें नहीं मिला, not satisfied. तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे ये प्रूव कर सकते हैं कि हमारा जो सुप्रीमम है वो टेन है, टेन पॉइंट ज़ीरो वन नहीं हो सकता है।